नमस्कार जी, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब खुश हैं, स्वस्थ हैं, मस्त हैं। और सुबह का टाइम है, मैंने झाड़ू वाड़ू लगा दी थी यहाँ पे तो ये इसमें रखी थी टंकी में सरसों। तो वैसे तो ये टंकी भरी हुई तो धीरे धीरे करके सारी ख़त्म हो गई तो आज इसको पूरी को ही निकाल दी बाहर और देखती हूँ इसको आज ऊपर रख के आती हूँ क्योंकि अभी तो सरसों आने वाली नहीं है। जब आएगी, जब देखते हैं कहाँ पे रखी जाएगी, अभी तो मैं इसको ऊपर ही रख के आऊँगी। और इधर आरू को आज नहीं भेजा क्योंकि कि थोड़ी वैसे तो ठीक है पर थोड़ी और ठीक हो जाए तो तो इस वजह से तो मैंने इसको यहीं पे ही इसको मतलब वर्क दे रखा है करने के लिए कि कर लेगी, रिवीजन भी हो जाएगा और अब फाइनल एग्ज़ाम भी आ रहे हैं और मम्मी आ गई थी सेवा में से और बस आते ही लग गई मम्मी सरसों में क्योंकि सरसों साफ़ करने में क्योंकि तेल भी थोड़ा ही रह रहा था और दूसरा ड्रम है जो मतलब ये पिछले से पिछले साल की सरसों थी जो टंकी में थी और जो पिछले साल की थी वो झाड़ वार के साफ़ करके रखी हुई थी तो मैंने भी ध्यान नहीं किया, ये बिल्कुल देखो साफ़ सुथरी अलग ही दिखाई दे रही है तो मैंने ये इसके ऊपर ही डाल दी। और बस अब जो और डालनी थी तो वो मैं इसमें कट्टे में ला के डाल रही हूँ, जैसे पंद्रह किलो सरसों होती है तो उसमें से ऐसा ही निकलता है पाँच या सात किलो के करीब तेल। तो मम्मी बोल रही थी कि पंद्रह किलो तो हो ही जा, एक घानी बोलती हैं इसको, जैसे पंद्रह किलो हो जाती है कि एक घानी तो हो ही जा। तो जी बस इधर मैं आ गई हूँ इधर गाय के पास और देखो गाय का काम, भैंस का काम तो मेन होता है। और ये है जो इनकी खोर काफ़ी टाइम से धोई थी नहीं, सर्दियों में तो खैर धोई ही नहीं, तो मैंने आज इसका इनका सारा घास निकाल के, हालांकि घास खा रहे थे ये, फिर और लेट करती तो मैं फिर यहाँ पे धूप चली जाएगी, तो इस वजह से मैंने सारा घास निकाल के अच्छे से साफ़ करके तो लगी हूँ बस मैं साफ़ करने के लिए। और सफाई तो देखो चाहिए ही होती है, हम भी जब खाने के बर्तन को साफ़ सुथरा करके खाते हैं तो इनको भी तो अपना बर्तन ही है इनका तो भी खाने का, तो इसका ध्यान तो हमें ही रखना पड़ेगा। तो मैं करती रहती हूँ गर्मियों में तो, सर्दियों में तो खैर ऐसे ही बोलने लगूँ मैं, सर्दियों में तो की नहीं एक बार भी, तो जैसे गर्मियों में मैं मतलब करती करती रहती हूँ जल्दी सी, जैसे पंद्रह दिन में एक महीने में ऐसे करती रहती हूँ इनकी खोर साफ। और सर्दियों में हो भी जाता है, जैसे साइडों में कोनों में घास वगैरह रह जाता है तो वो गंदा हो जाता है, ऐसे ही कई बार बहुत गंदगी हो जाती है उसमें, नहीं मतलब साफ़ कर कर पाते अच्छे से साइडों में से, तो इस वजह से हो जाता है। <clears throat> तो इस वजह से जल्दी जल्दी साफ़ करती हूँ मैं गर्मियों में। और जी बस नहला दी थी मैंने इनको दोनों को, और आज तो खैर हो गई है, तीन चार बार नहला ली तो साफ़ सुथरी होगी गाय। और जब पहली बार मैंने नहलाया था ना इसको, बस टाइम तो काफ़ी लगा था, पर फिर भी नहला के मन नहीं लगा था क्योंकि इतना गोबर लीसा पड़ा था, तो नहला के भी ऐसे ही लग रहा था जैसे नहला ही ना हो। तो बस आज मुझे कुछ संतुष्टि सी हुई क्योंकि आज लग रही है साफ़ सुथरी गायें। बच्चियाँ तो खैर हो गई थी पहले दिन ही, थोड़ा बहुत ही रहा था इसके ऊपर गोबर, क्योंकि ये जो गाय है गोबर करती है और उसके ऊपर ही बैठ जाती है और बच्चिया का क्या है, इधर करेगी वो साइड में गोबर और ये उधर करेगी मशीन की तरफ़, अपने नीचे बिल्कुल भी गंदा नहीं करती। और इधर आरू को लगी है बाल बढ़ाने की अपने, कि मम्मा मेरे को बाल बढ़ाने हैं तो मेरे से पूछ रही थी मम्मा तो मेरे मेरे बाल अच्छे खासे थे पहले, बहुत अच्छे थे, लंबे थे, घने थे। और जैसे फ़ोटो है मेरा तो उसमें देखती रहती है ये तो बोलती है, मम्मा, आपके बाल इतने लंबे थे, मेरे कैसे होंगे, आप किसमें धोते थे सिर? तो पहले तो ऐसे ही धोते थे मुल्तानी मिट्टी में सिर तो मैंने बोला मुल्तानी मिट्टी में धोते थे सिर। तो मुल्तानी रखी हुई थी, मम्मी धोती थी पहले सिर, अपनी धोती खैर। तो यहीं पे रखी हुई थी, काफ़ी सारी मुल्तानी है तो इसकी ये कहने लगी, नहीं मम्मा, मेरे भी बाल बड़े करने हैं, मेरे भी रोज़ डेली मुल्तानी मिट्टी में धोया करो। तो इसको लग रहा था कि मम्मा धो मेरा तो मैंने इसमें पानी में भिगो के रख दी थी मुल्तानी और इसमें डाल दिया है शैम्पू। देखो कितने आराम से धुला रही है। <laughs> तो ऐसे बोल रही है, मम्मा एक बार धोऊँगी तो मेरे बाल बड़े हो जाएँगे एक बार के धोने में ही। मैं कहा, नहीं बेटा बड़े तो होएँगे नहीं, पर धीरे धीरे जैसे हम ये होती है मतलब और ये होम मेड रेमेडी होती है तो इससे मतलब फ़ायदा होता है हमें, पर होता देर में है। मैं कहा मज़बूत हो जाएँगे, बाल स्ट्रॉन्ग हो जाएँगे। तो पहले तो मुल्तानी मिट्टी में ही धोते थे सभी, कभी कभार धोते थे शैम्पू में और बाल भी अच्छे खासे रहते थे। तो जी बस मैं धो रही हूँ उसका सिर और ये भी कितने आराम से बैठी है, धुलवा रही है सिर। बस इसको ये है कि मेरे बाल बड़े हो जाएँ <laughs> चिड़िया रानी को, क्योंकि स्कूल में लड़कियों के बाल, ये नहीं कि सभी के बाल बड़े हैं तो अधिकतर लड़कियों के हैं ही बाल बड़े। मतलब जैसे दो चुटियाँ बना के आती हैं या पोनी बना के आती हैं, इस तरह आती हैं बना के। तो इसको भी लगता है कि मेरे बाल भी बड़े हो जाएँ मम्मा। तो बस ऐसे ही मैं, पापा जी बोल रहे थे कि इसकी बाल कटवा दो बड़े बड़े हो गए आँखों पे आने लगे तो और बोलने लगी, नहीं मम्मा, मैं नहीं कटवाऊँगी बाल। तो जी बस मैं बोलने लगी, मैं कहा इसको तो बाल बढ़ाने की लगी हुई है। <laughs> तो इधर बस खाना वाना हो गया था सबका और मैं बैठ गई हूँ इधर। ये है जो मम्मी का सूट कटिंग करके रखा हुआ था मैंने। तो कटिंग कर देती हूँ जैसे तो मेरी टेंशन ख़त्म हो जाती है, फिर मैं थोड़ा थोड़ा करके सील ही लेती हूँ। और ये सलवार सील रही हूँ मैं, एक कुंदे का सलवार बनाती हूँ मैं तो जल्दी सिल जाता है। एक सिलाई मतलब एक सिलाई, एक या दो सिलाई लगती है बीच की। तो जी बस सील रही हूँ मैं और आज तो मौसम भी काफ़ी ठंडा हो रहा है। सुबह के टाइम हो रहा था हमारे यहाँ पे तो धूप निकल रही थी, कभी आ रही थी, कभी जा रही थी।
पर अभी तो बहुत भयानक मौसम हो रहा है। जब मैं वीडियो की रिकॉर्डिंग कर रही हूँ, हवाई चल रही है पूरी। बारिश तो खैर आई नहीं, हवाई चल रही है पूरी और बादल हो रहा है अच्छा खासा अंधेरा हो रहा है पूरा। रात है खैर, अंधेरा तो हो ही गई, पर बादल वाला अंधेरा कुछ अलग ही होता है। जैसे जब बादल हो रखा होता है तो वो अंधेरा कुछ अलग ही होता है। तो जी बस मैंने ये जोड़ दिए थे, अब लगानी रहती है बेल्ट और सलवार में तो सिल जाता है जल्दी, बस मोहरी बनाने में और सूट में गला बनाने में टाइम लगता है, वरना हो जाता है तैयार फट।